अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के दरख़शा का बुक का जो चैप्टर नंबर नाइन है, इस चैप्टर के ऑल क्वेश्चन आंसर को। क्या नाम है इस चैप्टर का? hindustaniaayinkemeyammar Dr. Bhimrao Ambedkar. ठीक है, और ये जो चैप्टर है ये एक मजमून है, ऐसे है। किस पर मजमून लिखा गया है? तो Dr. Bhimrao Ambedkar पर ये मजमून लिखा गया है। ठीक है, जो कि एक हिंदुस्तानी आइन के मेमार है, यानी कि आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान के शिल्पकार निर्माता हैं कौन? Dr. Bhimrao Ambedkar. जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो उस वक्त कैसे देश को चलाया जाए, कायदा कानून कैसे बनाया जाए, कायदा कानून और पूरे संविधान को बनाने का काम किसने किया था? Dr. Bhimrao Ambedkar ने। इन्होंने ही पूरे संविधान को सींचा है और इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? भारतीय संविधान के निर्माता, शिल्पकार कहते हैं। ठीक है, और इंग्लिश में बोलते हैं आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और उर्दू में बोलते हैं हिंदुस्तानी आइन के मेमार। कौन है? Dr. Bhimrao Ambedkar. तो इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए,
हाँ, तो आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि Bhimrao Ambedkar की पैदाइश कब और कहाँ हुई, यानी कि Bhimrao Ambedkar किस डेट को और किस जगह पर पैदा हुए। ठीक है, तो जवाब देखिए, Bhimrao Ambedkar 14 अप्रैल 1891 ईस्वी को महू सेंट्रल इंडिया में पैदा हुए। ठीक है, तो ये हो गया इसका जवाब। सवाल नंबर दो है कि Bhimrao Ambedkar के वालिदीन का नाम लिखिए, यानी कि Bhimrao Ambedkar के माता पिता का नाम बताना है। ठीक है, तो जवाब है भीमराव के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम है रामजी मालोजी सकपाल। ठीक है, और वालिदा यानी कि उनकी माँ का नाम है भीमबाई। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का आंसर। तीसरा सवाल देखिए, भीमराव के वालिद फ़ौज में किस अहदे से सबकदोश हुए, यानी कि Bhimrao Ambedkar के जो वालिद थे रामजी मालोजी सकपाल पिताजी, वो फ़ौज में किस पोस्ट से रिटायर हो गए। ठीक है, तो जवाब देखिए, भीमराव के वालिद फ़ौज में सूबेदार मेजर के अहदे से सबकदोश हुए। ठीक है, तो वो फ़ौज में सूबेदार मेजर थे जहाँ से उनका रिटायरमेंट हो गया। ठीक है, सवाल नंबर चार है कि भीमराव की शादी किस उम्र में और किससे हुई, तो उनकी शादी चौदह साल की उम्र में रामाबाई नाम की एक लड़की से हुई। ठीक है, पांचवा सवाल है, बीए करने के लिए भीमराव ने किस कॉलेज में दाखिला लिया, तो बीए करने के लिए उन्होंने एल्फिंस्टन कॉलेज में दाखिला लिया था। ठीक है, अब सवाल नंबर छः है कि बुद्ध मज़हब में निर्वाण का क्या तस्वुर है, तो बुद्ध मज़हब में निर्वाण का तस्वुर खुदा की इरफान हासिल करना है। ठीक है, अब यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात। ठीक है, यहाँ से यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न जिसमें आप लोगों को चार पांच सेंटेंस में लिखना होता है। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि स्कूल में भीमराव के साथ तलबा और असातिज़ा का क्या सलूक, मतलब असातिज़ा का सलूक कैसा था, यानी कि जब स्कूल Bhimrao Ambedkar जाते थे स्कूल तो वहाँ पर उनके दोस्त, उनके वहाँ के स्टूडेंट और वहाँ के टीचर भीमराव के साथ कैसा सलूक करते थे, कैसा बर्ताव करते थे, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तो चलिए इसका जवाब देखते हैं। यहाँ पर है इसका जवाब। <clears throat> तो देखिए जवाब यहाँ से स्टार्ट है। भीमराव अंबेडकर मुंबई के एल्फिंस्टन हाई स्कूल में पढ़ते थे। इस उस कॉलेज का माहौल भीमराव के लिए बिल्कुल नामुआफिक था। अगरचे यह स्कूल सरकारी सरपरस्ती में चलता था, उसके बावजूद भी भीमराव जात पात के भेदभाव के शिकार थे। और यह मामला सिर्फ स्कूल के तलबा तक महदूद नहीं था, बल्कि स्कूल के असातिज़ा यानी कि टीचर भी उन्हें नफ़रत और हकारत की नज़रों से नज़र से देखते थे। ठीक है, यानी कि जब भीमराव अंबेडकर स्कूल पढ़ने के लिए जाते थे तो वहाँ पर उनके साथ जात पात का भेदभाव किया जाता था। यहाँ तक कि स्टूडेंट तो उनके साथ जात पात का भेदभाव करते ही थे, उसके साथ साथ टीचर भी जो थे वो भी नफ़रत और हकारत की नज़रों से देखते थे। ठीक है, <clears throat> अब आगे बढ़िए। दूसरा सवाल है, भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर क्यों बस गया? तो देखिए इसका जवाब है, भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर इसलिए बस गया कि उनके वालिद रामोजी, यहाँ पर शॉर्टकट दिया है, रामजी मालोजी सकपाल थे ना भीमराव अंबेडकर के पिताजी, तो यहाँ पर उनका शॉर्ट नाम दिया है रामोजी, सितारा के एक फ़ौजी स्कूल में उस्ताद थे। ठीक है, वो फ़ौजी स्कूल में क्या थे, एक टीचर थे भीमराव अंबेडकर के पिताजी। ठीक है, जहाँ चंद सालों के बाद उनकी मुलाजमत ख़त्म हो गई तो उन्होंने सितारा को छोड़ने का फैसला कर लिया और मुंबई जाकर बस जाने का इरादा कर लिया। चुनांचा इस फैसले के तहत रामोजी अपने बाल बच्चों के साथ मुंबई जाकर बस गए। ठीक है, भीमराव जो अम्बेड भीमराव अंबेडकर के जो पिताजी थे रामजी मालोजी सकपाल, वो सितारा के एक फ़ौजी स्कूल में टीचर थे और वहाँ पर उनका जॉब ख़त्म हुआ तो जॉब ख़त्म होने के बाद वहाँ से उनका रिटायरमेंट हो गया और फिर उनके पिताजी सोचे कि सितारा जगह छोड़ दिया जाए और मुंबई जाकर बस चला जाए और उसी और अपने बच्चों के साथ जाकर मुंबई में बस गए। बढ़िए तीसरा सवाल है कि भीमराव के हसूल तालीम पर पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर यहाँ पर भीमराव की एजुकेशन के बारे में बताना है। ठीक है, तो चलिए, भीमराव अंबेडकर ने एल्फिंस्टन कॉलेज से उन्नीस सौ बारह ईस्वी में ग्रेजुएशन किया। उसके बाद बड़ौदा स्टेट से उन्हें वजीफ़ा मिलने लगा। उसी वजीफ़ा पर वह आला तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका चले गए और वहाँ को वहाँ कोलंबिया यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। वहाँ से मुआशियात में एमए किया। फिर उसी यूनिवर्सिटी से उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में मुआशियात में पीएचडी किया और उसी साल इंग्लैंड गए थे और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में दाखिला लिया और साथ में बैरिस्ट्री की तैयारी भी बैरिस्ट्री की तैयारी भी करते रहे। ठीक है, तो ये भीमराव अंबेडकर की एजुकेशन के बारे में बताया गया है, शिक्षा कि वो कहाँ कहाँ जाकर शिक्षा लिए अपने। हाँ, अब सवाल नंबर चार देखिए, भीमराव अंबेडकर की आईनी खिदमात को मुख्तसरन बयान कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को भीमराव अंबेडकर की आईनी खिदमात यानी कि संवैधानिक सेवाओं के बारे में आप लोगों को लिखना है, बयान करना है। ठीक है, तो चलिए जवाब देखते हैं। आइन हिंद के ताल्लुक से भीमराव अंबेडकर की खिदमात नहायत अहम है। यही वजह है कि अंबेडकर का शुमार जदीद हिंदुस्तान की आइनी मेमारों में होता है। उनके आइनी कारनामों की फुर्सत यूँ तो बहुत तवील है, लेकिन जब हिंदुस्तान को आज़ादी मिली तो आज़ाद हिंदुस्तान में आइन साजी का मरहला दरपेश हुआ तो भीमराव अंबेडकर को दस्तूर साज कमेटी का सदर मुकर्रर किया गया। ठीक है, और उन्हीं और उन्हीं की सदारत में मौजूदा दस्तूर हिंद की तकमील हुई।
आइन साजी के अलावा वह अमली सियासत में भी हिस्सा लेते रहे और आज़ाद हिंदुस्तान में वज़ीर कानून हुए। ठीक है, यहाँ पर बताया गया है कि भीमराव अंबेडकर जो थे उनका तो मतलब आइन हिंदुस्तान में उनका खिदमत, उनकी जो वो सेवा जो किए हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लेकिन इसको भी हम भुला नहीं सकते हैं कि जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था, जब हमारे हिंदुस्तान को आज़ादी मिली थी, तो उस वक्त देश को चलाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। अब आज़ाद हो गया, कौन कौन से कायदे कानून लगाए जाए, इन सभी चीज़ों की मतलब इन सभी चीज़ों को भीमराव अंबेडकर नहीं देखा कि कौन कौन से। और एक तरह से देखा जाए तो संविधान लिखने में भीमराव अंबेडकर का बहुत ही बड़ा रोल है। ठीक है, और इसीलिए बोला जाता है कि संविधान के निर्माता कौन है, तो भीमराव अंबेडकर हैं, क्योंकि उन्हीं ने ही संविधान को लिखा है, कैसे कायदा कानून देश में लगना चाहिए देश को चलाने के लिए। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट होता है तवील सवालात, आप लोग जानते ही हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को लंबा लंबा आंसर लिखना होता है। ठीक है, तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि भीमराव अंबेडकर की सवाना लिखिए, यानी कि भीमराव अंबेडकर की बायोग्राफी लिखना है, जीवनी लिखना है। ठीक है, तो चलिए जवाब यहाँ से स्टार्ट है। भीमराव अंबेडकर की शख्सियत हिंदुस्तान के तारीख में तारीखी हैसियत के हामिल थी। उनकी पैदाइश सूबा महाराष्ट्र के अछूत और दलित ख़ानदान में अठारह सौ इक्यानवे में हुई। ठीक है, गांव का नाम को मियो सेंट्रल इंडिया है। उनके वालिद रामजी मालोजी सकपाल थे और माँ का नाम भीम बाई था। भीमराव चौदह भाई बहनों में सबसे, एक मिनट, सबसे छोटे थे। सबसे छोटे होने की वजह से घर के लोग उन्हें प्यार से भीमा कहकर पुकारते थे, पुकारते थे। आगे मैं पढ़ती हूँ, पुकारते थे, देखें थे लिखा है, पुकारते थे। आगे पढ़िए। चुनांचा उन्होंने भीमराव के नाम से ही अपनी तालीम मुकम्मल की। भीमराव की वालिद, भीमराव के वालिद रामजी, रामोजी सकपाल ब्रिटिश सरकार की फ़ौज में मुलाजिम थे। चूँकि ब्रिटिश सरकार ने फ़ौजी मुलाजिम की तालीम को लाजमी करार दिया था, इसलिए सरकार उन उन मुलाजमीन के बच्चों के लिए एक स्कूल चलाती थी। इस सिलसिले में महार ज़ात में भीमराव का ख़ानदान खुशकिस्मत था कि उनके बच्चे तालीम हासिल कर रहे थे। फ़ौजी मुलाजमत से सबकदोशी के बाद भीमराव के वालिद सितारा के एक स्कूल में मुअल्लिमी करने लगे और वहीं छावनी के एक सरकारी स्कूल में भीमराव का दाखिला हुआ। छः साल की उम्र में उनके वालिद का इंतकाल हो गया। इसके लिए उनकी फूफी पूरे ख़ानदान की देखभाल करने लगी। ठीक है, अब यहाँ पर उनकी जीवनी के बारे में बताया जा रहा है, भीमराव अंबेडकर की बायोग्राफी बताया जा रहा है, तो उनके बारे में पूरी जानकारी तो देनी पड़ेगी। चलिए आगे पढ़िए। स्कूल में जाने के बाद ही भीमराव को उस कड़वी सच्चाई का इल्म हो गया कि वह पैदाइशी तौर पर अछूत हैं। बाद के औक़ात में भी उनके साथ ऐसे वाक़ात रूनुमा हुए कि उन्हें अपने मज़हब और हम मज़हब दोनों से नफ़रत हो गई। यहाँ तक कि एल्फिंस्टन हाई स्कूल में जब वह ज़ेर तालीम थे, वहाँ भी उन्हें साथियों और असातिज़ा की तरफ से नफ़रत व हकारत का सामना करना पड़ता था। भीमराव इन तमाम हकारतों को बर्दाश्त करते रहें और इसी हालत में अपनी तालीम को भी जारी रखा और, और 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 सत्रह साल की उम्र में और सत्रह साल की उम्र में मैट्रिक पास कर लिया। इस मौके पर महार जात के लोग ने एक इज्तिमाई जश्न मनाया और भीमराव को मुबारकबाद दी, मुबारकबादी के साथ हौसला अफजाई की। हाँ, मुबारकबादी के साथ क्या की, हौसला अफजाई की कि आगे पढ़ना चाहिए। फिर भीमराव अंबेडकर ने उन्नीस सौ बारह ईस्वी में बीए किया और बड़ौदा स्टेट से तालीमी वजीफ़ा पाकर आला तालीम के लिए अमेरिका चले गए, जहां कोलंबिया यूनिवर्सिटी से उन्होंने इल्म मुआशियात में एमए और पीएचडी किया। फिर लंदन जाकर बैरिस्ट्री की डिग्री ली। फिर अपने वतन वापस आकर ग़ुलाम हिंदुस्तान में वकालत के पेशा से मुंसलिक हो गए। साथ ही सियासी व समाजी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेने लगे। ठीक है, भीमराव अंबेडकर ने हिंदू हिंदू मज़हब के छुआछूत वाले निज़ाम से घबरा कर बुद्ध मज़हब इख्तियार कर लिया और मुल्क की आज़ादी के बाद आइन साज कमेटी के सदर मुंतखब किए गए। आखिरकार आइन हिंद के इस मेमार का उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में इंतकाल हो गया। ठीक है, यानी कि ये जो संविधान के निर्माता थे Dr. Bhimrao Ambedkar, इनका इंतकाल कब हो गया? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। ठीक है, सवाल नंबर दो है कि Dr. Bhimrao Ambedkar की आइनी खिदमात का जायज़ा लीजिए। ठीक है, यानी कि अब यहाँ पर आ, क्या बताना है, यही पूछा था आप लोगों का आइनी खिदमात मुख्तसर सवालात में। ठीक है, संवैधानिक सेवाओं के बारे में। अब ये तवील सवालात में पूछ रहा है, तो अब इसमें आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर देना पड़ेगा, कम से कम एक दो पेज का तो हो सकता है। ठीक है, उन्हीं के संवैधानिक सेवाओं के बारे में बताना है जो कि लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछा था। ठीक है, चलिए पढ़ती हूँ मैं। जवाब यहाँ से स्टार्ट है। एक माहिर कानून और हिंदुस्तानी आइन के मेमार की हैसियत से भीमराव अंबेडकर की शख्सियत नहायत अहम थी। अंबेडकर का शुमार दस्तूर हिंद के मेमारों में होता है। वैसे तो भीमराव अंबेडकर के आइनी खिदमात की फ़ुर्सत बहुत तवील है, जिसमें तमाम का अहाता करना मुश्किल है, लेकिन मुख्तसरन उनकी आइनी खिदमात को पेश किया जा रहा है। आगे है, यूरोप और अमेरिका के सफ़र से वापसी के बाद भीमराव अंबेडकर ने वकालत का पेशा इख्तियार किया और और आगे मैं पढ़ रही हूँ, वकालत के साथ सियासी और समाजी कामों में दिलचस्पी लेने लगे। ठीक है, वकालत के बाद वकालत का पेशा इख्तियार करने के बाद उन्होंने क्या किया, सियासी और समाजी कामों में दिलचस्पी लेने लगे। और इसी दौरान भीमराव की तल्लुकात गांधी, आगे मैं पढ़ती हूँ, गांधी, जवाहरलाल नेहरू और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से हो गए। यानी कि वहीं पर जब वो वकालत शुरू की और वहाँ पर सियासी और समाजी कामों में वो मतलब दिलचस्पी लेने लगे, तो उसी वक्त जवाहरलाल नेहरू, गांधी जी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से क्या हुआ, मुलाकात हुई। और यहाँ तक कि आज़ादी के बाद आइन साजी के लिए दस्तूर साज कमेटी तश्कील दी गई, तो भीमराव अंबेडकर को दस्तूर साज कमेटी का सदर मुंतखब किया गया।
ठीक है, और इस तरह bhimraoambedkar ने आज़ाद हिंदुस्तान के आइन साजी में कलीदा रोल अदा किया। उन्होंने आज़ाद हिंदुस्तान को से, सेकुलर जमहूरिया दस्तूर की शक्ल में एक कानून का तोहफ़ा दे दिया। यह दस्तूर मुल्क के तमाम शहरों शहरियों के लिए मज़हब, जात, अकीदा और जिन्स के इख्तियार इम्तियाज़ को ख़त्म करता है और इसी अज़्म का ऐलान करता है कि आज़ाद हिंदुस्तान के तमाम शहरियों को तरक्की के बराबर मौका फ़राहम किए जाएँ। यह दस्तूर तमाम तफरीक को ख़त्म करके मसावात का जज्बा कायम करता है। इसमें तमाम लोगों को अपने मज़हब के मुताबिक रस्म व रिवाज के अदायगी के हकूक़ फ़राहम करता है। ठीक है, जब संविधान लिखा गया तो उसमें हिंदुस्तान के जितने भी लोग हैं जो अलग अलग धर्मों को मानते हैं, उन सभी को अपने अपने धर्म मानने का आज़ादी मिली, अपने अपने धर्म को मना, त्योहारों को मनाने का आज़ादी मिला और सबको बराबर का हक़ मिला। ठीक है, आगे बढ़िए। मुख्तसर मुख्तसर यह है कि bhimraoambedkar हिंदुस्तान के आइन साजी में एक तारीख़ी किरदार अदा किया और आइन हिंद में सेकुलरिज्म का तस्वीर पेश करके मुल्क के कसीर मजहबी और कसीर लिसानी मुआशरे में मसावात का जज्बा पैदा कर करने की कामयाब कामयाब कोशिश की। ठीक है, अब देखिए सवाल नंबर तीन है कि आज़ाद हिंदुस्तान के मुआशरती इनकलाब में अंबेडकर की खदमात पर रोशनी डालिए। सवाल नंबर तीन के कहने का मतलब है कि जब हम लोग का हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था तो आज़ादी के समय जो हमारे हिंदुस्तान में सामाजिक क्रांति हुई थी, उस वक्त Dr. Bhimrao Ambedkar कौन कौन सी सेवाएं किए, कौन कौन सी खिदमत किए, उनकी खिदमात पर क्या डालना है आप लोग को, रोशनी डालना है। ठीक है, तो चलिए जवाब देखते हैं। यहाँ से जवाब स्टार्ट है कि जब bhimraoambedkar अमेरिका और यूरोप में आला तालीम से फ़ारिग होकर अपने मुल्क वापस हुए तो बैरिस्टर होने की वजह से उन्होंने ग़ुलाम हिंदुस्तान में अपने हम वतनों को आइनी हकूक़ दिलाने के लिए वकालत का पेशा इख्तियार किया। उसी ज़माने से अंबेडकर सियासी सरगर्मियों के साथ मुआशरती इस्लाह में मसरूफ़ हो गए और कुछ दिनों तक सहाफ़त का पेशा भी इख्तियार किया। इस्लाह मुआशरा के लिए उन्होंने कई सियासी और समाजी तंजीमें कायम किए और आखिरकार उन्होंने हिंदुस्तान में अछूत समझी जाने वाली कौम के दरमियान एक इनकलाब एक मिनट एक एक इनकलाब अज़ीम बर्पा कर दिया, जिसके असरात हिंदुस्तानी समाज में आज भी नज़र आते हैं। ठीक है, जो Dr. Bhimrao Ambedkar थे उन्होंने ही, वही वो इंसान है जिन्होंने ये अछूत, छुआछूत जैसे भेदभाव को उन्होंने ख़त्म कर दिया। ठीक है, जो लोगों के बीच पहले छुआछूत का भेदभाव था, अछूतों को हकारत की नज़रों से देखा करते थे, उस सभी चीज़ को, भेदभाव को Dr. Bhimrao Ambedkar ने ही ख़त्म किया था। ठीक है, चलिए आगे पढ़िए कि bhimraoambedkar ने अछूत जात को यह सलाह दिया कि हम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकते और इस मुल्क की इज़्ज़त का मकाम हासिल नहीं कर सकते जब तक कि तीन मरहलों में अपने अंदर की सफाई नहीं कर लेते। सबसे पहले हमें अपने अखलाकी बर्ताव को आम सतह से ऊपर उठाना होगा और अपनी ज़ुबान में इस्लाह पैदा करना होगा। ठीक है, Dr. Bhimrao Ambedkar ने अछूत जात जो थे उनको तीन सलाह दी। सबसे पहला सलाह उन्होंने ये दिया कि अपने बर्ताव को बदलिए, जो आम बर्ताव है उसको चेंज कीजिए और ऐसा बिहेव कीजिए जैसे कि लगे कि बड़े घर का मतलब कोई इंसान है। अपने बर्ताव को चेंज कीजिए, अपने ज़ुबान को, अपने ज़ुबान से बड़े लोगों की तरह बातें कीजिए, ठीक है। और आगे क्या बताएं, अपने ख़यालात को बदलना होगा, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप आज ही से यह पुख्ता इरादा कर लें कि आप मुर्दार, एक मिनट, ये मुर्दा है, मुर्दा या सड़े हुए जानवर का गोश्त नहीं खाएंगे, ठीक है, ये बताएं उन्होंने। दूसरा चीज़, अब ऊंच नीच के बीच फ़र्क को ख़त्म करने का ज़माना आ गया है। साथ ही आप यह भी इरादा कर लीजिए कि बच्चे, बच्चे कच्चे या दूसरे के बचे कुचे, सॉरी, बचे कुचे या दूसरे के फेंके हुए टुकड़ों को नहीं खाएंगे। हम अछूत लोग अपनी मदद आप करके, मदद आप करके और इनकलाबी हौसले से ही ऊपर उठ सकते हैं और इस तरह आप अपनी ताकत को पहुंचाएँ और अपने इज़्ज़त नफ्स को दोबारा हासिल करें, ठीक है। तो यहाँ पर Dr. Bhimrao अछूतों को मतलब ये सलाह दिए, तीन सलाह दिए कि आप लोगों को किसी तरह अपने ख़्याल को, अपने ज़ुबान की जो शैली है उसको चेंज करना होगा, ठीक है, बचा कुचा खाना नहीं खाना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखिए, भीमराव ने अछूतों को ऊपर उठाने की जो तहरीक चलाई तो ऊंची जात के लोग ने उस, आगे मैं पढ़ती हूँ, ऊंची जात के लोग ने उस तहरीक की सख्त मुखालिफत की, लेकिन bhimraoambedkar ने हिम्मत नहीं हारी और कानूनी सतह से भी मुखालिफीन के एतराज़ का जवाब दिया और वह जिस समाजी तहरीक को लेकर चले थे आखिरकार उसे कामयाबी से भी कामयाबी से भी हम किनारा किया। हिंदुस्तानी मुआशरे में अंबेडकर अंबेडकर छुआछूत के रिवाज से बहुत ही बेजार थे। यही वजह है कि उन्होंने हिंदुस्तान हिंदू मज़हब को खैर बार कहकर बुद्ध मज़हब कबूल कर लिया और उनके उनके उस कदम उनके इस कदम से मुतासर होकर हज़ारों अछूतों ने बुद्ध मज़हब कबूल कर लिया। अपने तहरीकी इस्लाही और इनकलाबी सरगर्मियों के वजह से आगे चलकर पूरी कौम की मिसाली रहनुमा तस्लीम किए गए। उन्होंने मुल्क के आला तरीन एज़ाज़ भारत रत्न से भी नवाजा गया, ठीक है। मुख्तसर यह है कि bhimraoambedkar ने अपने इस्लाही ख़यालात के ज़रिए हिंदुस्तान के फरसूदा समाजी बनावट में एक इनकलाब अज़ीम बर्पा कर दिया, ठीक है। छुआछूत को हटाने का Dr. Bhimrao Ambedkar का बहुत बड़ा रोल था, ठीक है।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर 9 का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।